नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम सौरभ कुमार है और आप सभी का एस डी एस लर्निंग सेंटर में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, प्रीवियस वीडियो में हमने trigonometry क्या होती है और कुछ उसके बेसिक फॉर्मूलेस पढ़े थे। आज की इस वीडियो में हम तीन आइडेंटिटीज़ पढ़ेंगे जो हर बार हमें कंफ्यूज करती है। जैसे तीन आइडेंटिटीज़ होती है दोस्तों, वो बहुत बार हमें कंफ्यूज करती है और उसके वजह से हम बहुत बार कंफ्यूज होते हैं। तो वो आइडेंटिटीज़ है, जैसे देखिए sine square theta plus cos square theta is equal to one, और है हमारा दूसरी identity one plus cot square theta equal to cosec square theta, और हमारी जो थर्ड आइडेंटिटी है दोस्तों, ये है हमारी sec square theta is equal to tan square theta plus one. ये हमारी बहुत बार कंफ्यूज होते हैं, तो आज हम इसका एक आसानी से इसे आइडेंटिटीज़ को बनाना सीख लेंगे जिससे हम कंफ्यूज होना बंद हो। दोस्तों, ये हमारा सेकंड लेक्चर होने वाला है trigonometry पे। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देखिए और फ्रेंड्स, आप हमारे channel S D S learning centre को सब्सक्राइब कर कर राइट साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, हमारे पास तीन आइडेंटिटीज़ है, जैसे देखिए sine square theta plus cos square theta is equal to one. Second identity है देखिए दोस्तों हमारे पास one plus cot square theta is to cosec square theta, और हमारे पास थर्ड आइडेंटिटी है देखिए one plus tan square theta is equal to sec square theta. अब देखिए, ये बहुत बार हमें कंफ्यूज होता है, ये बहुत बार कंफ्यूज होता है। Sine square theta plus cos square theta तो हम आसानी से इसे याद करते हैं, पर देखिए जैसे one plus cot square theta और one plus tan square theta, ये हमें बहुत बार कंफ्यूज होता है कि इसके अपोजिट में हमें क्या लिखना है, इसके इक्वल में हमें क्या लिखना है। तो उसकी टेंशन आज आपकी ख़त्म हो जाने वाली है। पर सबसे पहले आपको एक फार्मूला याद रहना चाहिए, जैसे देखिए Pythagoras Theorem, जैसे देखिए पाइथागोरस, पाइथागोरस का आपको थ्योरम याद रहना चाहिए, ठीक है दोस्तों। पाइथागोरस का थ्योरम है हमारे पास, देखिए जैसे कर्ण का स्क्वायर, जैसे हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर, हाइपोटेन्यूज का वर्ग, कर्ण का वर्ग, उसके इज इक्वल टू में क्या होता है, कर्ण का वर्ग इक्वल टू लंब का वर्ग प्लस क्या होता है हमारा आधार का वर्ग, ठीक है। तो ये हमारा क्या होता है, ये फॉर्मूला आता है। जैसे इंग्लिश में हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर is equal to opposite का स्क्वायर प्लस एडजेसेंट का स्क्वायर। तो ये हमारा हिंदी और इंग्लिश दोनों में हो चुका है। तो ये हमारे पास फॉर्मूला है दोस्तों। अब इस फॉर्मूले से हमें क्या करना है, ये आइडेंटिटी निकालनी है। देखिए हम क्या करेंगे, इसको इक्वेशन वन बना लेते हैं, ठीक है। इसको हम क्या कर देंगे, इसको हम इक्वेशन वन बना लेंगे। तो हमारे पास इक्वेशन क्या है दोस्तों, कर्ण का वर्ग इज इक्वल टू लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। तो हम क्या कर देते हैं, इसे यहाँ पर लिख देते हैं, ठीक है। इसे यहाँ पर लिख देते हैं कर्ण का वर्ग लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग।
अब क्या करेंगे हम, इसे किसी भी एक साइड से डिवाइड कर देंगे। जैसे मैं यहाँ पर सबसे पहले क्या करूँगा, कर्ण के वर्ग से इस, इसको जो इक्वेशन वन है हमारा, ये हमारा इक्वेशन वन है, ये दोनों भी एक ही है, तो इक्वेशन वन को मैं डिवाइड कर दूँगा। तो ये हमारा इक्वेशन वन है, तो मैं क्या करूँगा, कर्ण से सबको इसे डिवाइड कर दूंगा इक्वेशन वन से। तो देखिए क्या होगा, देखिए कर्ण का वर्ग अपॉन कर्ण का वर्ग, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या होगा, लंब का वर्ग बटे कर्ण का वर्ग प्लस आधार का वर्ग बटे कर्ण का वर्ग। अब देखिए, देखिए कर्ण है, यहाँ पर भी कर्ण है, दोनों का वर्ग है, तो ये क्या हो जाएगी हमारे कैंसिल हो जाएगी। तो यहाँ पर क्या बचेगा हमारे पास, वन बचेगा, ठीक है, यहाँ पर हमारे पास वन बचेगा। अब देखिए आप लंब बटे कर्ण क्या होता है, लंब बटे कर्ण होता है हमारा sine square theta, sine theta होता है, और स्क्वायर है तो फिर क्या हो जाएगा, साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारा। फिर उसके बाद देखिए आधार बटे कर्ण क्या होता है हमारा, आधार बटे कर्ण होता है हमारा कॉस होता है। तो देखिए कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा। तो ये हमारा पहली आइडेंटिटी ये हमारी बन चुकी है। तो देखिए ये जो हमारी पहली आइडेंटिटी है sine square theta plus cos square theta is equal to one, ये हमारी क्या बन जाएगी, ये हमारी पहली आइडेंटिटी बन जाएगी। जब हमने कर्ण से सबको डिवाइड कर दिया, कर्ण के वर्ग से हमने सबको डिवाइड कर दिया इक्वेशन वन से, तो हमें ये मिल गई है। अब हम दूसरे इसमें देखेंगे, इक्वेशन वन ही अपने को यूज़ करना है। उसके बाद क्या करेंगे, हमने जैसे यहाँ पर कर्ण का यूज़ कर लिया, कर्ण का इस्तेमाल कर लिया, अब हम क्या करेंगे, लंब से सबको डिवाइड कर देंगे। देखिए इक्वेशन वन को हम लंब के वर्ग से डिवाइड कर देंगे। देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, कर्ण हो जाएगा बटे लंब का वर्ग, देखिए कर्ण का वर्ग अपॉन लंब का वर्ग, यहाँ पर होगा हमारा लंब होगा का वर्ग अपॉन लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग अपॉन लंब का वर्ग। अब देखिए जैसे हमने प्रीवियस वीडियो में फॉर्मूलेस पढ़े थे, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, लंब का वर्ग और लंब के वर्ग को कैंसिल कर देंगे। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारे पास, वन आ जाएगा। अब देखिए लंब का वर्ग अपॉन लंब का वर्ग हमने कैंसिल कर लिया तो हमारे पास वन बच जाएगा। आधार बटे लंब क्या होता है, जैसे हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ा था, आधार बटे लंब क्या होता है हमारा, कॉट होता है, और उसमें स्क्वायर है तो फिर क्या हो जाएगा, कॉट स्क्वायर थीटा हो जाएगा, ठीक है, कॉट स्क्वायर थीटा हो जाएगा। कर्ण बटे लंब क्या होता है हमारा, कॉसेक होता है। तो देखिए ये कॉसेक क्या हो जाएगा, स्क्वायर है दोनों में, तो ये थीटा हो जाएगा। तो ये हमारी क्या हो जाएगी दोस्तों, ये हमारी दूसरी आइडेंटिटी इसमें बन जाएगी। आसानी से आप बना सकते हैं, ज़्यादा ही मुश्किल नहीं है दोस्तों, बहुत ही आसानी से आप इसे बना सकते हैं। अब देख अब देखिए इसमें हमने हाइपोटेनस का इस्तेमाल कर दिया, इसमें हमने अपोजिट साइड का इस्तेमाल कर लिया। अब हमारे पास क्या बचा है, आधार बचा है। तो हम क्या करेंगे, सबको आधार से देखिए जैसे ये हमारी एक इक्वेशन बन गई, ये हमारी दूसरी आइडेंटिटी बन गई। देखिए one is equal to sine square theta plus cos square theta, ये हमारी सेकंड ये बन गई cosec square theta is equal to one plus cot square theta. अब हम क्या करेंगे, कर्ण का इस्तेमाल कर दिया, लंब का इस्तेमाल कर दिया। अब हम क्या करेंगे, आधार के वर्ग से इक्वेशन वन को डिवाइड कर देंगे। अब देखिए इक्वेशन वन हमारे पास क्या है, कर्ण का वर्ग बटे आधार का वर्ग, ठीक है। उसके बाद देखिए इक्वल टू में लंब का वर्ग अपॉन आधार का वर्ग। उसके बाद देखेंगे प्लस है आधार का वर्ग अपॉन आधार का वर्ग। अब देखिए आधार का वर्ग और आधार का वर्ग क्या हो जाएगा, यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर हमें क्या मिल जाएगा, आसानी से यहाँ पर वन मिल जाएगा। और कर्ण बटे आधार क्या होता है दोस्तों, सेक होता है, जो हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ा था। तो यहाँ पर स्क्वायर हो जाएगा तो सेक स्क्वायर थीटा हो जाएगा। और लंब बटे आधार क्या होता है, जो हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ा था, वो होता है हमारा टैन होता है। तो टैन और जो हमारा स्क्वायर है वो एज it is यहाँ पर लगेगा और ये हमारा थीटा बन जाएगा। तो ये हमारे तीनों आइडेंटिटीज देखिए, sine square theta plus cos square theta is equal to one, तो यहाँ पर हमें मिल गया। फिर दूसरी आइडेंटिटी देखिए दोस्तों, one plus cot square theta is equal to cosec square theta, तो ये देखिए ये cosec square theta is equal to one plus cot square theta. और जो हमारी थर्ड आइडेंटिटी है, जैसे देखिए one plus tan square theta, तो देखिए वन, देखिए ये वन बाद में लिखा है, one plus tan square theta is equal to sec square theta, ठीक है। तो ये हमारी फर्स्ट आइडेंटिटी, सेकंड आइडेंटिटी और थर्ड आइडेंटिटी Pythagoras Theorem के सहायता से हमने आसानी से इसमें निकाल लिया है। दोस्तों इस वीडियो में हमने तीनों आइडेंटिटीज़ निकालना सीखी है जो हमें बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज करती है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।